जय हिंद दोस्तों, Master ji info चैनल पर मैं भवेश कुमार आप सबों का स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसा कि दोस्तों लूसेंट का सीरीज चल रहा है, आज हम लोग देखने वाले हैं सिंधु घाटी सभ्यता। इससे पहले लूसेंट का जो सामान्य अध्ययन का बुक था दोस्तों, उसमें प्राचीन भारत इतिहास और प्राग ऐतिहासिक काल दोनों का वीडियो अपलोड कर दिया गया है। अगर आपने नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन में उसका लिंक दिया गया है दोस्तों, जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों लूसेंट का वस्तुनिष्ठ samanya Gyan का भी प्रश्न जो है प्रश्नोत्तर स्टार्ट कर दिया गया है। पहला चैप्टर का जो है ऑब्जेक्टिव करवा दिया गया है दोस्तों, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता रेडियो कार्बन 14 जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वमान्य तिथि 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व मानी जाती है। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो सर्वमान्य तिथि है वह कितना है, तो 2400 ईसा पूर्व से 1700 ईसा पूर्व सही ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। सेकंड प्रश्न की बात करें, सिंधु सभ्यता की खोज किसने की थी? तो सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम सहनी ने की थी। सिंधु सभ्यता की खोज राय बहादुर दयाराम सहनी ने की थी। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के प्राग ऐतिहासिक यानी प्रोटो हिस्टोरिक अथवा कांस्य युगीन ब्रॉन्ज युग कहा जाता है। जी हाँ दोस्तों, कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि सिंधु सभ्यता को प्राग ऐतिहासिक सभ्यता या प्रोटो हिस्टोरिकल एज सभ्यता या कांस्य युगीन सभ्यता कहते हैं। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। इस सभ्यता के मुख्य निवासी को द्रविड़ या भूमध्य सागरीय थे। बात करें दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के जो मूल निवासी थे यह मूल रूप से द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय व्यक्तियों से भरे हुए थे सिंधु घाटी सभ्यता में लोग। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता की सर्वाधिक पश्चिमी पुरास्थल दासक नदी के किनारे स्थित सुतका कंडोर बलूचिस्तान में है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का पश्चिम जो क्षेत्र है वह सुतका कंडोर बलूचिस्तान है। वहीं पूर्वी पुरास्थल हिंडन नदी के तट पर आलमगीरपुर है जो कि उत्तर प्रदेश में पड़ता है दोस्तों। वहीं उत्तरी बात करें उत्तरी सीमा तो चीनाब नदी के तट तक है जिसका नाम है मांदा जो कि जम्मू कश्मीर में पड़ता है, ठीक है। तथा दक्षिणी पुरास्थल गोदावरी नदी के तट पर दायमाबाद है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता से प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों के केवल छह को ही बड़े नगर की संज्ञा दी गई है, जिसमें मोहनजोदड़ो है, हड़प्पा है, गनवार वीला है, धोलावीरा है, राखी गढ़ी है और काली बंगन है। तो सिंधु घाटी सभ्यता से अनेक स्थल प्राप्त हुए हैं दोस्तों, जिसमें केवल छह को ही बड़े नगर की संज्ञा दी गई है। सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। सिंधु सभ्यता या सैंधव सभ्यता एक नगरीय सभ्यता थी। कई बार ये भी प्रश्न पूछा गया है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।
प्रश्न है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात हड़प्पा संस्कृति सर्वाधिक स्थल कहाँ खोजे गए हैं? तो सर्वाधिक जो स्थल खोजे गए थे गुजरात में खोजे गए थे। भारत जब स्वतंत्र हुआ तब हड़प्पा सभ्यता की खुदाई में और जोर दे दिया गया दोस्तों, और उसका सर्वाधिक स्थल जो खोजे गए वो गुजरात में खोजे गए। नेक्स्ट है लोथल एवं सुतका कंडोर को सिंधु सभ्यता का बंदरगाह स्थल कहा जाता है। लोथल और सुतका कंडोर को सिंधु सभ्यता का बंदरगाह स्थल कहा जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, जुते हुए खेत एवं नक्काशदारी ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। जुते हुए खेत और नक्काशीदारी ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। वहीं मोहनजोदड़ो से प्राप्त सबसे बड़ा स्नानागार सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। ये भी प्रश्न पूछा गया है दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्नानागार कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट बात करें सिंधु काल में विदेशी व्यापार। सिंधु काल में विदेशी व्यापार, आयातित वस्तुएं और प्रदेश। तांबा कहाँ से आयात किया जाता था? तो तांबा खेतरी, बलूचिस्तान और ओमान के प्रदेश से आयात किया जाता था। वहीं चांदी कहाँ से आयात होता था? तो अफगानिस्तान और ईरान से। सोना कहाँ से आयात होता था? कर्नाटक, अफगानिस्तान और ईरान से। वहीं टीन कहाँ से आयात होता था? अफगानिस्तान और ईरान से। गोमेद कहाँ से आयात होता था? तो सौराष्ट्र से। वहीं लाजवर्त जो होता था दोस्तों यह कहाँ से आयात होता था? तो मेसोपोटामिया से। सीसा कहाँ से आयात होता था? तो सीसा ईरान से आयात होता था। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो से प्राप्त वृहत स्नानागार एक प्रमुख स्मारक है। मोहनजोदड़ो से प्राप्त जो बृहत स्नानागार है दोस्तों यह एक प्रमुख स्मारक है जिसके मध्य स्थित स्नान कुंड ग्यारह पॉइंट अट्ठासी मीटर लंबा और सात पॉइंट जीरो एक मीटर चौड़ा एवं दो पॉइंट तैंतालीस मीटर गहरा है। तो ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है दोस्तों कि स्नान कुंड की लंबाई कितनी है? तो ग्यारह पॉइंट अट्ठासी मीटर लंबा स्नान कुंड मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुआ है जो कि बृहत्तम स्नानागार है सिंधु घाटी सभ्यता का। नेक्स्ट है अग्निकुंड लोथल एवं कालीबंगन से प्राप्त हुए हैं। अग्निकुंड जो है दोस्तों लोथल से भी और कालीबंगन से भी प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाले देवता जिसे पशुपति देवता के नाम से जाना जाता है दोस्तों, पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है तो मोहनजोदड़ो से। पशुपतिनाथ की मूर्ति मोहनजोदड़ो से मिली है। एक सील पर तीन मुख वाले देवता को पशुपतिनाथ देवता कहते हैं। इनके चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता और भैंसा विराजमान है। कई बार ये भी प्रश्न पूछे गए हैं कि मोहनजोदड़ो से जो पशुपति नाथ की मूर्ति मिली है उस पे किन किन जानवरों का चित्र अंकित है? तो हाथी, गेंडा और चीता का चित्र और भैंसा का चित्र अंकित है। तो कई बार ये प्रश्न पूछे गए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों कि मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति भी मिली है। मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति भी मिली है। वहीं हड़प्पा की मोहरों पर सबसे अधिक एक श्रृंगी का अंकन मिलता है। हड़प्पा पर की मोहरों पर एक सींग वाले गेंडा का जो है दोस्तों चित्रण मिला है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मनके बनाने के कारखाने कहाँ से प्राप्त हुए हैं दोस्तों? तो मनके जो बनाने के कारखाने थे वह कहाँ से प्राप्त हुए हैं? तो लोथल और चुनहुदरो से। मनके बनाने के कारखाने लोथल और चुनहुदरो से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता की लिपि कैसी थी? तो सिंधु सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक थी। सिंधु सभ्यता की लिपि भावचित्रात्मक थी। यह लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। यह लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी। जब अभिलेख एक से अधिक पंक्ति का होता था तो पहली पंक्ति दाईं से और दूसरी पंक्ति बाईं से दाईं ओर लिखी जाती थी। सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों का विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति को अपनाया था। सिंधु सभ्यता के लोगों ने नगरों तथा घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति अपनाया था। नेक्स्ट है, घरों के दरवाजे और खिड़कियां, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के घरों और दरवाजों की खिड़कियां आगे ना खुलकर खुलकर पिछवाड़े की ओर, पीछे की ओर खुलते थे। नेक्स्ट है, केवल लोथल नगर के घर के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुला करते थे। केवल लोथल नगर के घरों के दरवाजे मुख्य सड़क की ओर खुलते थे, बाकी सब घर के पीछे की ओर दरवाजे होते थे। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता का मुख्य फसल क्या था? तो सिंधु सभ्यता का मुख्य फसल गेहूं और जौ था। सिंधु सभ्यता का मुख्य फसल गेहूं और जौ था। नेक्स्ट है, सैंधववासी मिठास के लिए शहद का प्रयोग करते थे। सैंधव यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मिठास के लिए शहद का प्रयोग किया करते थे। नेक्स्ट है, मिट्टी से बने हल का साक्ष्य बनमाली से मिला है। मिट्टी से बने हल का साक्ष्य कहाँ से मिला है? तो बनमाली से मिला है। नेक्स्ट है, रंगपुर एवं लोथल से चावल के दाने जिनसे धान की खेती होने का प्रमाण मिलता है। रंगपुर एवं लोथल से चावल के दाने मिले हैं जिनसे धान की खेती होने का प्रमाण मिलता है। चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुए हैं। चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट है कि प्रमुख स्थल, नदी और उनके खोजकर्ता। तो प्रमुख स्थल में देखते हैं दोस्तों कि हड़प्पा की खोज किसने की थी? तो हड़प्पा रावी नदी के तट पर है और इसकी खोज राखल दयाराम सहनी एवं माधो स्वरूप वत्स ने किया था। हड़प्पा की खोज रावी नदी के तट पर दयाराम सहनी एवं माधो स्वरूप वत्स ने किया था। वहीं मोहनजोदड़ो की खोज सिंधु नदी के तट पर राखल दास बनर्जी ने किया था 1922 में, यह भी हमें याद रखना है। 1921 में हड़प्पा की खोज हुई थी, 1922 में मोहनजोदड़ो की खोज हुई थी। चुनहोदरो की खोज सिंधु नदी के तट पर है चुनहोदरो, और इसके खोज किया था गोपाल मजुमदार ने। वहीं कालीबंगन की खोज किया था घग्गर नदी के तट पर बी बी लाल और बी के थापर। कालीबंगन की खोज घग्गर नदी के तट पर बी बी लाल और बी के था पर। वहीं कोट दीजी का खोज जो हुआ था सिंधु नदी के तट पर हुआ था और इसके खोज किया था फजल अहमद। वहीं नेक्स्ट है रंगपुर की खोज मादर नदी के तट पर रंगपुर है दोस्तों और इसकी खोज रंगनाथ राव द्वारा हुआ था। नेक्स्ट है रोपर, रोपर की खोज सतलज नदी के तट पर यकदत्त शर्मा द्वारा इसकी खोज हुई थी। नेक्स्ट है लोथल, लोथल जो है दोस्तों भोगवा नदी के तट पर है और इसकी खोज रंगनाथ राव द्वारा हुआ था। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार इसके प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा स्थल किस नदी के किनारे है। तो हम लोग रोपर जो कि सतलज नदी के तट पर खोजा गया था, यज्ञदत्त शर्मा द्वारा खोजा गया था। वहीं लोथल की बात करें तो लोथल भोगवा नदी के तट पर है जिसे रंगनाथ राव द्वारा खोजा गया था। नेक्स्ट है आलमगीरपुर जो कि हिंडन नदी के तट पर है और इसे भी यज्ञदत्त शर्मा ने खोजा था। तो रोपर और आलमगीरपुर की खोज यज्ञदत्त शर्मा ने खोजा था, ये भी हमें याद रखना है। सुतका कंडोर की बात करें दोस्तों तो यह जो था बंदरगाह स्थल था और यह दासक नदी के तट पर खोजा गया था ऑरेंज स्टाइल और जॉर्ज डेल्स द्वारा। बनमाली की खोज की थी जो कि रंगाई नदी के तट पर था रविंद्र सिंह बिष्ट ने। धौलावीरा की भी खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने किया था। तो बनमाली और धौलावीरा की खोज रविंद्र सिंह बिष्ट ने किया था। तो इसको रोक के एक बार जरूर देख लीजिएगा दोस्तों, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सेशन है। इससे प्रश्न एक से दो प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सुरकोंताडोर तथा कालीबंगन, सुरकंताडोर और कालीबंगन एवं लोथल से सैंधवकालीन घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं। तो घोड़े के अस्थि पंजर कहाँ से मिले हैं? तो सुतका कंडोर, कालीबंगन एवं लोथल से घोड़े के अस्थि पंजर मिले हैं। नेक्स्ट है तोल की इकाई संभवतः सोलह के अनुपात में थी। सिंधु घाटी सभ्यता में तोल की इकाई कितने के अनुपात में थी? तो सोलह के अनुपात में थी। नेक्स्ट है सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बैलगाड़ी एवं भैंस गाड़ी का प्रयोग करते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग यातायात के लिए दो पहियों एवं चार पहियों वाली बैलगाड़ी या भैंस गाड़ी का प्रयोग किया करते थे। नेक्स्ट है मेसोपोटामिया के अभिलेखों से वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय है सिंधु सभ्यता से ही है। तो मेसोपोटामिया से जो अभिलेख प्राप्त हुए हैं उसमें सिंधु घाटी सभ्यता को मेलुहा से अभिप्राय किया जाता है। नेक्स्ट है संभवतः हड़प्पा संस्कृति का शासन वर्णिक वर्ग के हाथों में था। संभवतः हड़प्पा संस्कृति का शासन वणिक वर्ग में था, वणिक वर्ग में था। नेक्स्ट है पिंगट ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, पिंगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य की जुड़वा राजधानी कहा। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी किसने कहा? तो पिंगट नामक विद्वान ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को जुड़वा राजधानी कहा।
नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के लोग धरती को उर्वरकता की देवी मानकर पूजा किया करते थे। सिंधु सभ्यता के लोग धरती को उर्वरकता की देवी मानकर उसकी पूजा किया करते थे। नेक्स्ट है, वृक्ष पूजा एवं शिव पूजा का प्रचलन का साक्ष्य सिंधु सभ्यता से ही मिलते हैं। वृक्ष पूजा एवं सिंधु शिव पूजा का साक्ष्य जो है दोस्तों सिंधु सभ्यता से ही मिलते हैं। नेक्स्ट है, स्वास्तिक चिन्ह का संभवतः हड़प्पा सभ्यता की ही then है। स्वास्तिक चिन्ह जो अभी घरों में वर्तमान है दोस्तों, यह हड़प्पा सभ्यता की ही then है। इस चिन्ह से सूर्य उपासना का अनुमान लगाया जाता था। इस चिन्ह से सूर्य उपासना का अनुमान लगाया जाता था। सिंधु घाटी के नगरों में किसी भी मंदिर का अवशेष नहीं मिले हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि स्वास्तिक का चिन्ह का संभवतः प्रयोग हड़प्पा सभ्यता के ही then है। वहीं जो है दोस्तों सिंधु घाटी में नगर में किसी भी मंदिर के अवशेष प्राप्त नहीं हुए हैं। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता में मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता में मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित थी। नेक्स्ट है, पशुओं में कुबड़ वाला सांड जो है दोस्तों इस सभ्यता के लोगों के लिए विशेष पूजनीय था। तो वो पशुओं में कुबड़ वाला जो सांड था दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता के लिए विशेष पूजनीय था। नेक्स्ट है, स्त्री मृण्मय मूर्तियां यानी कि मिट्टी की मूर्तियां अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव समाज मातृसत्तात्मक था। तो जो स्त्रियों की मूर्ति मिली है दोस्तों, मिट्टी की मूर्तियां मिली है, उससे यह पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता मातृसत्तात्मक सभ्यता थी। नेक्स्ट है, सैंधववासी सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग किया करते थे। तो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग सूती एवं ऊनी वस्त्रों का प्रयोग किया करते थे, ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट है, मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपर एवं पासा खेलना से संबंधित साधनों का प्रयोग किया करते थे। तो मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपर और पासा खेलना आदि साधनों का प्रयोग किया करते थे सैंधववासी। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। नेक्स्ट है, ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता के जो मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं वह काले रंग के डिजाइन के लाल मिट्टी के बर्तन प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है, सिंधु घाटी के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। सिंधु घाटी सभ्यता के लोग तलवार से परिचित नहीं थे। वहीं कालीबंगन एक एकमात्र हड़प्पाकालीन स्थल था जिसका निचला शहर यानी कि सामान्य लोगों के रहने हेतु भी किलों से घिरा हुआ था।
नेक्स्ट है, कालीबंगन का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। ये भी कई बार प्रश्न पूछा गया है, कालीबंगन का क्या अर्थ होता है? तो कालीबंगन का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। यहाँ से पूर्व हड़प्पा स्तरों के खेत जोते हुए खेतों का जो भी साक्ष्य मिला है ये कालीबंगन से मिला है दोस्तों। अग्नि पूजा का प्रथम प्रमाण पत्र भी प्रमाण जो मिला है अग्नि पूजा का कालीबंगन से मिला है। तो कालीबंगन का अर्थ होता है काले रंग की चूड़ियाँ। वहीं कालीबंगन से जुते हुए खेत का प्रमाण मिला है। वहीं कालीबंगन से अग्नि पूजा का सर्वप्रथम साक्ष्य भी कालीबंगन से मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, पर्दा प्रथा वेश्यावृत्ति सैंधव सभ्यता से प्रचलित थी। पर्दा प्रथा एवं वेश्यावृत्ति सैंधव सभ्यता में प्रचलित थी। शवों को जलाने एवं गाड़ने यानी दोनों प्रथाओं में प्रचलित थी। कहाँ पर? तो शवों को जलाने एवं गाड़ने दोनों की प्रथा प्रचलित थी सिंधु घाटी सभ्यता में। हड़प्पा में शवों को दफनाने जबकि मोहनजोदड़ो में शवों को जलाने का साक्ष्य मिला है। तो हड़प्पा में हड़प्पा में शवों को दफनाने जबकि मोहनजोदड़ो में शवों को जलाने का साक्ष्य मिला है। लोथल एवं कालीबंगन में युग्म समाधि मिला है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि लोथल में लोथल एवं कालीबंगन में युगल समाधि का साक्ष्य मिला है। नेक्स्ट है, सिंधु सभ्यता के लोग विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण बाढ़ था। तो सिंधु सभ्यता का जो पतन का कारण था यानी कि विनाश का कारण था यह बाढ़ को माना जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि सिंधु घाटी सभ्यता का अंत बाढ़ के कारण हुआ था। नेक्स्ट है, आग में पकी हुई मिट्टियों को टेराकोटा कहा जाता था। सिंधु घाटी सभ्यता में आग से पकी हुई मिट्टी को टेराकोटा कहते थे। तो लास्ट में जो दिया गया है दोस्तों कि प्रमुख हड़प्पाकालीन स्थल, उनके खोजकर्ता और उनका स्थान। तो सबसे पहले हम लोग देख चुके हैं कि हड़प्पा की रावी नदी के तट पर है। इसकी खोज दयाराम सहनी एवं माधव स्वरूप वत्स ने 1921 में खोजा था और यह पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में है। हड़प्पा पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में रावी नदी के तट पर 1921 में खोजा गया और यह जो है दोस्तों दयाराम सहनी एवं माधव स्वरूप वत्स द्वारा खोजा गया। वहीं मोहनजोदड़ो की बात करें तो मोहनजोदड़ो सिंधु नदी के तट पर है और इसकी खोज राखलदास बनर्जी ने की थी। 1922 में इसे खोजा गया था और पाकिस्तान के सिंध प्रांत के लरकाना जिले में है। मोहनजोदड़ो जो है पाकिस्तान के लरकाना जिले में है। 1922 में इसे खोजा गया था राखलदास बनर्जी द्वारा और यह सिंधु नदी के तट पर है। नेक्स्ट है चुनहुद्रो। चुनहुद्रो सिंधु नदी के तट पर है। गोपाल मजुमदार द्वारा इसे खोजा गया 1931 में और यह सिंध प्रांत में है। जो पूछा जाता है दोस्तों उसे देख लेते हैं। कालीबंगन जो है दोस्तों, कालीबंगन इसकी यह घग्गर नदी के तट पर है और इसकी खोज बी बी लाल और बी के थापर ने उन्नीस सौ तिरपन में किया था और यह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में है। कोटदीजी जो है दोस्तों यह सिंधु नदी के तट पर है, फजल अहमद द्वारा खोजा गया और सिंध प्रांत के खुरपुर स्थान पर है। वह रंगपुर की बात करें तो रंगपुर मादर नदी के तट पर है और इसकी खोज रंगनाथ राव ने किया था उन्नीस तिरपन से चौवन में और यह गुजरात के काठियावाड़ा में है। रोपर की बात करें तो रोपर सतलज नदी के तट पर है और यह पंजाब के रोपर जिला में है। लोथल की बात करें तो लोथल भोगवा नदी के तट पर है, यह रंगनाथ राव द्वारा खोजा गया है और यह गुजरात के अहमदाबाद जिला में है। नेक्स्ट है सुतका कंडोर। सुतका कंडोर दासक नदी के तट पर है और यह 1927 से उन्नीस सौ बासठ में खोजा गया था और यह पाकिस्तान के मकराने में समुद्र तट के किनारे है। नेक्स्ट है बनमाली। बनमाली कहाँ है दोस्तों? तो बनमाली रंगाई नदी के तट पर, जिसकी खोज रविंद्र विष्ट, रविंद्र सिंह विष्ट द्वारा किया गया था और यह गुजरात के कच्छ में है, ये भी हमें याद रखना है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों सिंधु घाटी सभ्यता। सिंधु घाटी सभ्यता से प्रत्येक एग्जाम में, प्रत्येक सरकारी एग्जाम में आपको दो से तीन प्रश्न देखने के लिए अवश्य मिलेंगे, जो कि सिंधु घाटी सभ्यता के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन हो जाता है। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, खास करके बीपीएससी, बिहार दरोगा, बिहार सचिवालय, Bihar police, SSC, railway, banking, अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो दोस्तों तो सिंधु घाटी सभ्यता से आपको एक से दो प्रश्न देखने के लिए अवश्य मिलेंगे। तो पूरा सेशन आपको कैसा लगा, आशा करता हूं कि आपको पूरा सेशन अच्छा लगा होगा दोस्तों। तो इस क्लास का अगर ऑब्जेक्टिव आपको देखना है तो इसका जो ऑब्जेक्टिव है कल अपलोड हो जाएगा, जो कि लूसेंट का वस्तुनिष्ठ samanya Gyan के जो है ऑब्जेक्टिव बुक से इसका ऑब्जेक्टिव कराया जाएगा। तो कमेंट करके जरूर बताइएगा दोस्तों कि आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, जय भारत।